नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे रिपोर्ताज किसे कहते हैं। board परीक्षाओं में अधिक रूप से इस पर एक प्रश्न बनकर आता है कि रिपोर्ताज किसे कहते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं रिपोर्ताज नवीन विधा है, यानी कि गद्य की ज़्यादा पुरानी विधा नहीं है। ये मीडिया की तथा पत्रकारिता की देन है, जिसे हम कहते हैं रिपोर्ताज। रिपोर्ताज मूल रूप से फ्रेंच भाषा का शब्द है। एक सही विकल्प बनकर आता है। रिपोर्ताज किस भाषा का शब्द है? जर्मनी, लैटिन, फ्रेंच, hindi। तो ये किस भाषा का शब्द है? ये फ्रेंच भाषा का शब्द है। अंग्रेजी में इसे रिपोर्ट कहते हैं। अंग्रेजी में रिपोर्ताज को क्या कहते हैं? रिपोर्ट। अर्थ, रिपोर्ट का अर्थ क्या है? रोचक और भावात्मक चित्रण, रोचक और भावात्मक कोई खबर। फिर है इसकी परिभाषा, हाल ही में घटी घटना तथा लेखक के द्वारा प्रत्यक्ष देखी गई घटनाओं का अंतरंग अनुभव के साथ किया गया वर्णन रिपोर्ताज है। हाल ही में देखी गई घटना को लेखक जब अपने द्वारा लेखन के द्वारा किसी गद्य की विधा में प्रस्तुत करता है, अर्थात पत्र में प्रस्तुत करता है, तो वो क्या कहलाता है? रिपोर्ताज। जैसे कि हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखते हैं कि ट्रक से कार टकराई, दो मरे चार घायल। तो ये क्या है? एक रिपोर्ताज की श्रेणी में आता है। तो या हाल ही में देखी गई घटना को लेखक जब अपने शब्दों के द्वारा किसी पत्रकारिता में उतार देता है, उसे हम क्या कहते हैं? रिपोर्ताज। इसकी विशेषताओं पर नज़र डालते हैं। इसका विषय यथार्थ होता है, इसमें झूठ का सहारा नहीं लेना पड़ता है। अगर हम कोई रिपोर्ट बना रहे हैं तो हमें हकीकत उसे बतानी पड़ेगी, नहीं तो कभी-कभी देखा होगा आपने पत्रकारों पर या फिर पत्रकारिता पर केस भी लग जाता है। लेखक प्रत्यक्ष दर्शन के आधार पर किसी घटना की रिपोर्ट तैयार करता है। लेखक का वहाँ पर उपस्थित होना जरूरी है, तो प्रत्यक्ष दर्शन का कर कर अपने शब्दों के द्वारा घटना की रिपोर्ट तैयार करता है। रिपोर्ट के कलात्मक एवं साहित्यिक रूप को ही रिपोर्ताज कहते हैं। यानी कि रिपोर्ट को हमने काय में उतार दिया? कला में उतार दिया, साहित्य की भाषा में उतार दिया, तो क्या बन जाता है? रिपोर्ताज बन जाता है। सहसा से घटित होने वाली अत्यंत महत्वपूर्ण घटना को इस रिपोर्ताज को जन्म देने का कारण बनती है। घटना क्या घटती है? अचानक घटती है, सहसा घटती है, तो इसी को ही साहित्यिक भाषा में हम तुरंत उतार देते हैं, तो उससे काय का जन्म होता है? रिपोर्ताज का जन्म होता है।
सबसे प्रथम रिपोर्ताज विचार और विमर्श था, जो हंस पत्रिका में छपा था। उसके लेखक थे शिवदान सिंह चौहान। फिर है शंकर दयाल जी ने कौन सा लिखा? युद्ध के चौराहे तक। फिर है धर्मवीर भारती, इनका रिपोर्ताज क्या था? युद्ध यात्रा। तो धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद है आपको रिपोर्ताज समझ में आ गया होगा। जय हिंद, जय भारत।